Hello friends, मैं हूं मंजू कास्तूर और Kastoor Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Super Tasty gujiya। तो चलिए Super Tasty gujiya बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा बॉल लिया है, उसमें एक बॉल मैंने डाला है ये मैदा और उसी में चार से पाँच बड़े चम्मच देसी घी डालूंगी और इसे इस तरह से आटा हम इसका गूँथेंगे। और देखो मुट्ठी बांध कर देखेंगे कि इसमें मोइन सही है, मुट्ठी बनती है तो ठीक है एकदम। बस एक गिलास पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इस आटे को हम तैयार करेंगे गूँथ के। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाएं, एकदम से ना मिलाएं क्योंकि ज़्यादा पानी एकदम से डालने से पतला होने की संभावना रहती है। तो थोड़ा-थोड़ा ही यूज़ करें इस तरह से। तो देखिए इस तरह से हमें पानी मिलाते हुए और इसे गूँथ कर तैयार कर लेना है। तो देखिए हमारा बढ़िया सा आटा गूँथ कर तैयार हो गया है। थोड़ा टाइट ही होना चाहिए ये। तो चलिए इसे चारों तरफ से ऐसे करके हम सेट करके रख देते हैं। और देखिए गिलास पानी लिया था, इतना बचा है तो इतना पानी लगा है इसमें। तो इसे हमें रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। चलिए अगले प्रोसेस के लिए चलते हैं। मैंने घर का भुना हुआ मावा लिया है, तो ये लगभग 200 ग्राम के करीब है। थ्री टेबल स्पून मैं डालूंगी बादाम, टू टेबल स्पून मैंने किशमिश डाली है, थ्री टेबल स्पून के करीब काजू और एक बॉल मैंने छोटा नारियल का चूरा लिया है और एक बॉल लिया है मैंने जो बूरा है वो लिया है। और इनको करेंगे मिक्स। तो आप शुगर अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। तो देखिए भरने के लिए सामग्री तैयार हो चुकी है, कितनी बढ़िया बनकर तैयार है। तो चलिए अगला प्रोसेस करते हैं। ये मैंने एक बॉल चीनी डाली है और इसी में उतना ही पानी डाल दिया है। इसमें तीन इलायची कुटी हुई और केसर के धागे, ये हम चाशनी बना रहे हैं। तो केसर के धागे डालने से बढ़िया सा कलर और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और स्वाद भी बढ़ जाता है। चलिए अगला प्रोसेस करते हैं। लोइयां तोड़ लेते हैं। आटा सेट हो चुका है। तो इस तरह की हम लोइयां पहले ही तोड़कर तैयार कर लेते हैं ताकि आसानी से हम इसे बना सकें।
देखिए, यहाँ पर हमारी चाशनी भी बन रही है। अब पहले एक पूड़ी के आकार की लोई को बेल लेते हैं। थोड़ी मोटी ही बेलनी है फ्रेंड्स, ज़्यादा पतली ना करें। और एक चम्मच यहाँ पर मैं इसमें सामग्री रख दूँगी जो हमने बनाई थी अंदर भरने के लिए। और इसके किनारे पर हम पानी लगाएंगे थोड़ा-थोड़ा, ताकि ये हमारी इधर-उधर से फटे नहीं। पानी से अच्छी तरह सेट हो जाती है फ्रेंड्स, तो इस बात का विशेष कर ध्यान रखें। और इसे सेंटर से लेके और किनारों को हाथ से इस तरह उंगलियों से पुश कर देंगे ताकि ये अंदर का मटेरियल ना निकले बाहर। तो बहुत आसान मैं गुजिया की ट्रिक बता रही हूँ। एक फॉक लेंगे और देखिए इस तरह से दबाते हुए हम डिज़ाइन भी बनाएंगे और हमारी देखिए gujiya बनकर भी तैयार हो जाएगी। बहुत आसान है, इसमें किसी भी सांचे की आवश्यकता नहीं है। इसी तरह से हम एक और gujiya बनाएंगे। फिर से एक लोई को मैंने पूड़ी के शेप में बेल लिया है और फिर इसमें हम रखेंगे बीच में सामग्री वही भरने वाली। देखिए इस तरह से रख दी है और पानी लगा लेंगे चारों तरफ किनारों पर और बस इसे हम बीच में से ऐसे फोल्ड कर देंगे, किनारों को दबा देंगे। और बस फिर उसी तरह से फॉक की मदद से इसमें डिज़ाइन बना देंगे। तो लीजिए बढ़िया सी gujiya बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरह से हम सारी gujiya तैयार करेंगे। यहाँ चाशनी भी बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए यहाँ gujiya बन चुकी है हमारी। चाशनी को ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमने ऑयल गरम करने रख दिया था। ऑयल गरम हो चुका है। ज़्यादा ऑयल हमें तेज़ गरम नहीं करना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे। यदि हम एकदम तेज़ मीडियम टू हाई फ्लेम पर करेंगे तो इसमें फफोले आ जाते हैं। तो हमें पहले धीमी गैस पर ही इन्हें फ्राई कर लेना है। इसी तरह से मैं सारी gujiya फ्राई कर लूँगी। देखिए एक बार और डालकर दिखाती हूँ। इसी तरह से मैंने सारी gujiya फ्राई कर ली हैं। इसके बाद मैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर gujiya को फिर से फ्राई करूँगी। तो इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा।
तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी gujiya एकदम बनकर तैयार हैं। कितनी बढ़िया लग रही है देखने में मावा gujiya. इसी तरह से मैं सारी gujiya तैयार कर लूँगी और चाशनी ठंडा होने के बाद इसमें मैं चाशनी में डालूँगी gujiya को। देखिए, और एक बर्तन रखा है उसके ऊपर जाली और जितनी भी एक्स्ट्रा चाशनी है, तो फ्रेंड्स जितनी भी इसकी एक्स्ट्रा चाशनी है वह नीचे आ जाएगी। देखिए इस तरह से। ऐसे ही मैं सारी gujiya इसमें चाशनी में डिप करके निकाल लूँगी। देखिए इस तरह से। और इसमें जितनी भी एक्स्ट्रा चाशनी है वो नीचे आ ही रही है, तो उसका भी हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमारी सारी gujiya बनकर तैयार हैं। तो इसको आप होली पर बना सकते हैं अपने घर में। और देखिए चाशनी में लिपटी हुई है, इसी के ऊपर मैं ड्राई फ्रूट डालूंगी तो यहीं सेट हो जाएंगे और इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो होली पर gujiya खानी किसे पसंद नहीं है, तो अपने घर में होली पर gujiya बनाइए और खुद भी खाइए, अपने गेस्ट को भी खुश कीजिए। तो फ्रेंड्स, Super Tasty gujiya अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया होती हैं। मेरे चैनल पर यदि आप नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन प्रेस करें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। और फ्रेंड्स, बढ़िया सी gujiya बनाइए, खुद भी खाइए और दोस्तों को खिलाइए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।